Welcome to exam Sahpathi. आज के इस क्लास में हम लोग Thomas Hobbes के सामाजिक समझौता सिद्धांत को देखेंगे, ठीक है। तो आइए इसे स्टार्ट करते हैं और देखते हैं इसके सामाजिक समझौता सिद्धांत के। तो इसे हम लोग देखेंगे स्टेप वाइज, जो स्टेप्स आपने Thomas Hobbes ने दिए हैं। तो सबसे पहले उसने किया है क्या, मानव स्वभाव का चित्रण। तो सबसे पहले मानव स्वभाव किस तरह से है वो वो उसने बताया है। तो स्टार्ट करते हैं इसे। हॉब्स का मूल मंत्र स्वयं को पढ़ो है। इसका अर्थात कि हॉब्स कहता है कि राजनीतिक समाज का प्रत्येक अध्ययन कहाँ से प्रारंभ होना चाहिए, तो मानव स्वभाव के चिंतन से ही प्रारंभ होना चाहिए, ठीक है। तो अब देखते हैं इसने मानव स्वभाव को किस तरह से बताया है हॉब्स ने। तो हॉब्स जो है ये मानव का चित्रण एक धूर्त, ईर्ष्यालु, स्वार्थी और भयग्रस्त प्राणी के रूप में करता है। तो ये बताता है कि जो इंसान है वो क्या है, मानव है, एक धूर्त है, वो एक दूसरे से ईर्ष्या करता है, स्वार्थी है और जो है भयग्रस्त, एकदम भयग्रस्त प्राणी है, ठीक है ना। अपने स्वार्थ के लिए वह निरंतर क्या करता रहता है, लड़ाई झगड़ा करता रहता है। तो ये जो है मानव स्वभाव का चित्रण किसके द्वारा है, हॉब्स के द्वारा। तो इस तरह से आपसे एग्जाम में पूछा जाता है कि किसने मानव स्वभाव का चित्रण धूर्त, ईर्ष्यालु या फिर जो है भयग्रस्त प्राणी के रूप में किया है, तो वो किसने किया है, तो Thomas Hobbes ने किया है, ठीक है ना। तो वो क्या करता है, अपने स्वार्थ के लिए हमेशा निरंतर लड़ाई झगड़ा करता रहता है। ये जो है किसका कहना है, ये कहना है Thomas Hobbes का। हॉब्स ने लिखा है, हम मानव स्वभाव में संघर्ष के तीन मुख्य कारण देखते हैं। तो ये कौन-कौन से मानव संघर्ष का जो है, मानव स्वभाव में जो संघर्ष हो रहा है उसके तीन कारण कौन-कौन से। एक तो प्रतिस्पर्धा, और प्रतिस्पर्धा क्यों हो रही है, तो प्रतिस्पर्धा हो रही है लाभ के लिए, ठीक है। और भय, तो भय के कारण यानी रक्षा के लिए जो है सब लोग एक दूसरे से लड़े जा रहे हैं। और तीसरा जो आपका मुख्य कारण दिया है वो दिया है यश, तो वो क्यों है, तो वो प्रसिद्धि पाने के लिए, ठीक है। तो ये प्रतिस्पर्धा, भय और यश, ये तीन मुख्य कारण दिए हैं मानव स्वभाव के, किसने, हॉब्स ने दिए हैं, ये भी आपको ध्यान रखना है, ठीक है ना। हॉब्स के अनुसार मानव प्राणियों में कोई बहुत बड़ा अंतर या विषमता नहीं है, वे सब लगभग बराबर हैं। तो ऐसा क्यों कहा है, क्योंकि सारे मनुष्य जो है एक ही प्रकार का व्यवहार कर रहे हैं। तो वो क्या कहता है कि कोई भी जो है इनमें कोई बहुत बड़ा अंतर या विषमता नहीं है, ये सभी लगभग जो है क्या है, बराबर है। ये किस, ये किसने कहा है, तो ये कहा है हॉब्स ने। अब देखिए मानव स्वभाव का चित्रण तो हो गया, उसके बाद इसने जो है मानव की, की जो है प्राकृतिक अवस्था बताई है, ठीक। तो प्राकृतिक अवस्था जो है क्या है कि जो राज्य की उत्पत्ति से पूर्व, यानी कि जब राज्य का निर्माण नहीं हुआ था, देखिए राज्य का निर्माण अभी नीचे होगा, ठीक है ना, मतलब और अभी आप आगे बढ़ेंगे तो अब राज्य का निर्माण होगा जब सामाजिक समझौता का सिद्धांत होगा तब, ओके। तो राज्य की उत्पत्ति से पूर्व की स्थिति को जो है हॉब्स ने क्या कहा है, प्राकृतिक अवस्था जो है इसकी संज्ञा दी है, उसको प्राकृतिक अवस्था कहा है, राज्य की उत्पत्ति से पूर्व की स्थिति को, ठीक। तो राज्य से पहले जो है बात की जा रही है।
हॉब्स के अनुसार प्राकृतिक जो अवस्था थी वो पूर्व राजनीतिक और पूर्व सामाजिक दोनों है। तो ये आपसे पूछा जाता है एग्जाम में, आप ध्यान रखना कि हॉब्स के अनुसार प्राकृतिक अवस्था पूर्व राजनीतिक और पूर्व सामाजिक दोनों है। पूर्व राजनीतिक क्यों? क्योंकि अभी तक जो है राज्य की उत्पत्ति नहीं हुई है, ठीक है, उसके पहले की अवस्था है प्राकृतिक अवस्था। तो पूर्व राजनीतिक हो गई, अभी राज्य की उत्पत्ति नहीं हुई है। और आपका पूर्व सामाजिक, तो अभी जब जब तक जो है आपका मनुष्य इस अवस्था में कैसा है, अभी भयग्रस्त प्राणी है, ईर्ष्या करता है, स्वार्थी है, धूर्त है, तो इसीलिए अभी समाज का भी विकास नहीं हुआ है, ठीक है। तो प्राकृतिक अवस्था जो है ये पूर्व राजनीतिक और पूर्व सामाजिक दोनों है, इस बात को आप ध्यान देंगे। हॉब्स की प्राकृतिक अवस्था शक्ति ही सत्य है की धारणा पर आधारित है। तो यानी कि जिसके पास शक्ति है वही जो है यहाँ पे आगे बढ़ रहा है, ठीक, क्योंकि सब एक दूसरे से क्या कर रहे हैं, निरंतर संघर्ष में जो है लिप्त हैं। हॉब्स का एक कथन है, क्या कथन है? जीवन एक शक्ति के बाद दूसरी शक्ति पाते रहने की सतत और बेचैन इच्छा है। यानी कि अगर आपके आपने एक शक्ति प्राप्त कर ली तो अब आप दूसरी शक्ति प्राप्त करने के लिए इच्छारत हो जाएंगे, ठीक है ना। आपके अंदर एक, एक, एक इच्छा उठेगी जो है एक शक्ति के बाद आप दूसरी शक्ति प्राप्त करने के लिए लगातार तत्पर रहेंगे, और जिसका अंत जो है वो मृत्यु के साथ ही होता है। यानी कि जब आप जब तक आप मर नहीं जाएंगे तब तक आप कोई ना कोई शक्ति आप जो है प्राप्त करते करते रहना चाहेंगे, ठीक है। ये किसका कथन है? तो ये हॉब्स का कथन है, ये भी आप ध्यान रखना, ये भी आपसे पूछा गया है एग्जाम में। उसके अनुसार यानी कि हॉब्स के अनुसार प्राकृतिक अवस्था में सबका सभी के साथ निरंतर संघर्ष या युद्ध चलता रहता है। तो प्राकृतिक अवस्था राज्य के पूर्व की अवस्था है, अभी आपका समाज का भी जो है पूरी तरीके से क्या निर्माण नहीं हुआ है, तो पूर्व सामाजिक अवस्था है। तो उसमें किस किस तरह से है प्राकृतिक अवस्था में सभी का सभी के साथ निरंतर संघर्ष और युद्ध जो है चलता रहता है, इस ये जो है हॉब्स ने कहा। इस दशा में मनुष्य का जीवन एकाकी, गरीब, अपवित्र, पाश्विक और छोटा होता है। तो ये जो है सारी समस्याएं होती हैं जब एक दूसरे का जो है सबका सबके साथ जो है निरंतर संघर्ष चलता रहता है, तो जो मनुष्य का जीवन होगा वो इसी तरह का होगा, एकाकी, गरीब, अपवित्र, पाश्विक और छोटा। तो ये भी आपसे पूछा गया है कि ये किसके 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 जो है प्राकृतिक अवस्था की बात है, तो ये हॉब्स की प्राकृतिक अवस्था की बात है। मनुष्य की जो है स्थिति इस तरह से होगी, इस तरह से थी, ठीक है ना। इस अराजकता की अवस्था से मुक्ति पाने के लिए, तो ये आपकी अराजकता की अवस्था चल रही थी, सब एक दूसरे के साथ युद्ध कर रहे थे, तो इस अराजकता की अवस्था से मुक्ति पाने के लिए व्यक्ति यानी कि जो भी आपके लोग थे, ठीक है, एक दूसरे से जो आप सब युद्ध कर रहे थे, उन्होंने कॉमनवेल्थ की स्थापना करने के लिए अपनी शक्तियों को लेवाथी leviathan को सौंप देता है। तो ये क्या है leviathan और कॉमनवेल्थ क्या है, तो ये देखते हैं।
तो ये अराजकता की स्थिति हो रही थी, सब एक दूसरे के साथ युद्ध कर रहे थे। तो इससे मुक्ति पाने के लिए जो लोग थे उन्होंने कॉमनवेल्थ, तो कॉमनवेल्थ किसे कहा गया है? समाज, राज्य और शासन को कॉमनवेल्थ कहा गया है। तो इसकी स्थापना करने के लिए अपनी शक्तियों को leviathan, तो leviathan जो है एक जो है समूह है या फिर एक व्यक्ति है, ठीक है ना, जिसको जो है पूरी तरह से संप्रभुता प्रदान कर दी गई है कि आप ही अब हम लोगों के ऊपर शासन करोगे, नियम कानून बनाओगे, सब कुछ करोगे, ठीक है ना। तो ये कॉमनवेल्थ की स्थापना, कॉमनवेल्थ का अर्थ आपका क्या हो गया? समाज, राज्य और शासन। ये भी आपसे पूछा गया है कि जो आपके हॉब्स ने कॉमनवेल्थ शब्द का प्रयोग किया है उसका क्या अर्थ होता है, ठीक है, तो आप ध्यान रखेंगे इसे। तो कॉमनवेल्थ की स्थापना के लिए अपनी शक्तियों को किसे सौंप देता है? तो leviathan को सौंप देता है, ठीक है। इसे आपका जो है क्या बना देता है? इसको संप्रभुता प्रदान कर देता है। हॉब्स की प्राकृतिक अवस्था की आलोचना भी की गई है और ये पिछले वर्ष आपके एग्जाम में पूछा भी गया था। तो हॉब्स की प्राकृतिक अवस्था की आलोचना करते हुए स्पिनोजा, ये स्पिनोजा ने क्या कहा है? तो उसने कहा है कि हॉब्स की प्राकृतिक दशा का दैत्य, ठीक है ना, उसने मनुष्य नहीं कहा है, क्योंकि जो है हॉब्स ने किस तरह से मनुष्य का वर्णन किया था कि वो आपका धूर्त है, स्वार्थी है, ठीक है ना, भयग्रस्त प्राणी के रूप में है, एक दूसरे से हमेशा लड़ता रहता है। तो इसीलिए स्पिनोजा ने इसके जो है प्राकृतिक अवस्था के जो लोग थे उसको उसको दैत्य बोला है, ठीक है ना। तो इसने कहा कि हॉब्स की प्राकृतिक दशा का दैत्य मनुष्य कभी नहीं हो सकता, यानी कि स्पिनोजा कहता है कि मनुष्य इस तरह से नहीं हो सकता कि इस तरह से वो हमेशा एक दूसरे से हमेशा लड़ता रहे, ठीक है ना। तो स्पिनोजा ने इसकी आलोचना की है, इसकी प्राकृतिक अवस्था की, ठीक। Thomas हॉब्स ने स्वतंत्रता को कानूनों की चुप्पी के रूप में परिभाषित किया है, ये भी आप ध्यान रखेंगे। अब देखिए यहाँ पे एक प्राकृतिक कानून की बात की गई है, ठीक, प्राकृतिक कानून की बात की गई है, प्राकृतिक अधिकार की बात की गई है। ये भी दोनों जो है टर्म्स किसने दिए हैं? तो ये भी टर्म्स जो है आपके आ, दिए हैं इसमें Thomas हॉब्स ने। तो Thomas हॉब्स ने इसके बारे में क्या कहा है, आइए देखते हैं। हॉब्स का मानना है कि प्राकृतिक अवस्था में मानव के कुछ प्राकृतिक अधिकार थे। तो प्राकृतिक अधिकार जो है कौन से थे? तो प्राकृतिक अधिकार आपसे कई बार पूछा गया है कि हॉब्स जो है ये आत्मरक्षा का जो अधिकार है इसे ही व्यक्ति का प्राकृतिक अधिकार मानता है, ठीक है। तो प्राकृतिक अधिकार आपने देखा कि प्राकृतिक अधिकार क्या है, तो व्यक्ति के आत्मरक्षा का अधिकार। जब एक दूसरे से सब लोग लड़ रहे हैं, भिड़ रहे हैं, तो उसमें जो आत्मरक्षा का अधिकार है उसे व्यक्ति का प्राकृतिक अधिकार माना है किसने? तो माना है किसने? हॉब्स ने, ठीक है ना। अब देखते हैं हम लोग प्राकृतिक कानून क्या है। तो प्राकृतिक अधिकार के बारे में थोड़ा सा यहाँ पे और देखते हैं कि जो आपका हॉब्स के अनुसार जो प्राकृतिक अधिकार है, इसका अर्थ प्रत्येक मनुष्य को आत्मरक्षा के लिए आवश्यक समस्त कार्यों को करने की स्वतंत्रता है। यानी कि जो है प्राकृतिक अधिकार क्या था? आत्मरक्षा का अधिकार था। तो जो जो भी मनुष्य हैं जो वो अपने आत्मरक्षा के लिए कुछ भी कर सकते हैं, कुछ भी करने की उनको स्वतंत्रता है, ठीक है ना। ये आपका प्राकृतिक अधिकार का अर्थ है, ओके।
अब प्राकृतिक कानून क्या है? तो प्राकृतिक कानून जो है ये किसी ने लागू नहीं किया था, ठीक। तो प्राकृतिक कानून ऐसे थे कि मनुष्य को ऐसे कार्य करने से रोका जा सकता है जो उसकी सबसे प्रबल इच्छा अर्थात प्राण रक्षा के लिए घातक हो, यानी कि कोई दूसरा व्यक्ति किसी दूसरे व्यक्ति के खिलाफ कुछ ऐसा कार्य करता है जिससे उसके प्राणों को अगर संकट हो तो जो है ऐसा वो नहीं करे, ठीक है ना। इस तरह से, इस तरह का एक प्राकृतिक कानून जो है था, इस पर ये किसी ने लागू नहीं किया था। ये बस खाली जिस तरह से प्राकृतिक अधिकार थे कि वो अपना आत्मरक्षा कर सकता है, उसी तरह से ये प्राकृतिक कानून भी था कि ऐसा नहीं करना चाहिए, ठीक है ना, कि ताकि दूसरों के प्राणों पर जो है आ बने। ओके, प्राकृतिक अधिकार से स्वतंत्रता का आभास होता है। तो प्राकृतिक अधिकार से स्वतंत्रता का आभास होता है यानी कि वो अपनी आत्मरक्षा करने के लिए स्वतंत्र है, ठीक है, वो अपनी आत्मरक्षा कर सकता है, प्राकृतिक अधिकार से ये बात होती है। और प्राकृतिक कानून से किसका आभास होता है? तो उससे दायित्व का आभास होता है। तो इसमें कहा गया प्राकृतिक कानून में क्या कहा गया था, तो इसमें तो कहा गया था कि जो है आप ऐसा कोई कार्य नहीं करेंगे ताकि दूसरों की जो है, दूसरे के जो है किसी के जो है प्राण पे जो है बनाए या फिर उस, उसकी, उसकी जो है आत्मरक्षा आप, आपसे करनी पड़े, ठीक है ना। तो यानी कि उसके जो है किसी दूसरे को जो है आप नुकसान नहीं पहुंचाओगे, मेन बात यह है। तो इस तरह से प्राकृतिक कानून से आपके दायित्व का जो है आभास होता है। तो ये भी आपसे पूछा गया है कि प्राकृतिक अधिकार से किसका आभास होता है, स्वतंत्रता का, और प्राकृतिक कानून से किसका आभास होता है, तो ये आपके दायित्व का आभास कराता है। हॉब्स ने 19 प्राकृतिक नियमों की कल्पना की है, ये भी आप ध्यान रखेंगे। कितने प्राकृतिक नियमों की कल्पना की है? 19 प्राकृतिक नियमों की कल्पना की है, जिनमें से तीन जो है अत्यधिक महत्वपूर्ण है। और ये तीन कौन-कौन से हैं, ये यहाँ पे देख लेते हैं हम लोग। प्र-, प्रत्येक व्यक्ति की शांति स्थापित करने की चेष्टा करनी चाहिए। तो प्रत्येक व्यक्ति हैं, जो भी प्रत्येक व्यक्ति हैं, उन्हें शांति को स्थापित करने की चेष्टा करनी चाहिए। एक मनुष्य दूसरे मनुष्य से किए गए समझौतों का पालन करे, यानी कि एक मनुष्य ने अगर किसी दूसरे मनुष्य से कोई समझौता किया है कि आप मुझे ये देंगे तो मैं आपके साथ, मैं आपको जो है ये दूंगा, इस तरह की कोई समझौता किया गया है तो उसका पालन करना चाहिए, ठीक है ना। और शांति स्थापित करने के लिए, व्यक्तिगत सुरक्षा के लिए मनुष्य सामूहिक रूप से अपनी प्राकृतिक स्वतंत्रता को त्याग करने के लिए तैयार रहे, ठीक। तो अब अगर, अगर जो है व्यक्तिगत सुर-, अगर शांति स्थापित करने की बात आती है तो आप व्यक्तिगत सुरक्षा के लिए सामूहिक रूप से अपनी प्राकृतिक स्वतंत्रता को त्याग भी कर सकते हैं। ये आपके तीन जो आपके नियम महत्वपूर्ण नियम थे, इन्हें जो है आत्मरक्षा का नियम भी कहा गया है, ठीक है ना। तो प्राकृतिक अधिकार क्या था? आत्मरक्षा का अधिकार था, तो ये भी आपने देखा। अब देखते हैं जो है क्या आपका अनुबंध और राज्य की उत्पत्ति कैसे हुई, यानी कि अनुबंध का मतलब जो आपका सामाजिक समझौता है वो कैसे हुआ और उसी से जो है राज्य की उत्पत्ति होती है, यानी कि साम-, सामाजिक समझौते से ही राज्य की उत्पत्ति हुई थी।
तो प्राकृतिक अवस्था में अभी आपने देखा कि प्राकृतिक नियम विद्यमान थे, किंतु बाध्यकारी शक्ति के अभाव में सभी व्यक्तियों द्वारा उनका पालन नहीं किया जा सक, किया जाता था। तो प्राकृतिक अवस्था में देखिए अभी आपने प्राकृतिक नियम पढ़े कि आप जो है कुछ ऐसा कार्य नहीं करेंगे ताकि दूसरे दूसरे को जो है समस्या हो, दूसरे को आप नुकसान पहुंचाएँ, ठीक है ना। तो लेकिन ऐसा कोई बाध्यकारी शक्ति नहीं था कि उस नियम को वो लागू करवाए, ठीक है। इसीलिए कोई भी व्यक्ति उसका पालन नहीं करता था, उस जो है प्राकृतिक नियम था, नियम का पालन नहीं करता था। अतः आवश्यकता एक ऐसे संस्था की थी जो शक्ति के आधार पर सभी व्यक्तियों को शांति रखने के लिए बाध्य कर सके। तो लोगों ने जो है एक ऐसे संस्था की जो है कमी महसूस की जो जो है शांति रखने के लिए जो है आवश्यक हो, ठीक है ना। इसीलिए जो है क्या किया गया, इसीलिए हॉब्स के अनुसार राज्य की स्थापना का केवल एक ढंग है और वह क्या है, समस्त व्यक्तियों का अपनी समस्त शक्ति को एक व्यक्ति या व्यक्ति समूह को समर्पित कर देना। तो अब ये क्या कर रहा है कि जितने भी अब लोग हैं वो लोग आपसी सहमति से क्या करें कि जो अब उनकी शक्तियां हैं वो किसी एक व्यक्ति या एक व्यक्ति समूह को जो है समर्पित कर दें, ताकि वो व्यक्ति या व्यक्ति समूह जो होगा जिसको सारी शक्तियां समर्पित की जाएंगी वो जो है कानून कानूनों को लागू कराएगा और जो है इनकी रक्षा करेगा, ठीक है ना। केवल इसी प्रकार से प्रजाजन शासक के इच्छा को अपनी इच्छा और उसके निर्णय को अपना निर्णय मान सकते हैं। तो अगर आप अपनी सारी शक्तियां किसी एक व्यक्ति या व्यक्ति समूह को समर्पित कर देंगे तभी जो है आप क्या करोगे कि जो आप शासक चुनोगे उसकी इच्छा को आप अपनी इच्छा मानोगे, वो जो कहेगा वही आप सत्य मानोगे और वो जो निर्णय लेगा उसी निर्णय को आप भी सत्य मानोगे, ठीक है ना। तो हॉब्स के अनुसार राज्य की जो स्थापना है वो कैसे की गई, राज्य की स्थापना व्यक्तियों द्वारा पारस्परिक समझौते के आधार पर की गई है। तो ये भी इंपॉर्टेंट पॉइंट है, आप ज़रूर याद रखना कि जो आपके राज्य की स्थापना है हॉब्स के अनुसार वो किस तरह से की गई, व्यक्तियों ने किया है पारस्परिक समझौते के आधार पर, यानी कि ये आपके जो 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 लोग एक दूसरे से आपस में लड़ भिड़ रहे थे, ठीक है ना, प्राकृतिक अवस्था में जो व्यक्ति थे उन्होंने आपस में समझौता किया, ठीक है। तो प्राकृतिक आपस में समझौता किया कि हम अपनी सारी शक्तियाँ किसी एक जो है संप्रभु को जो है प्रदान करेंगे, वही जो है हमारा निर्णय करेगा और हम भी उसका निर्णय मानेंगे, ठीक है ना। शासक समझौते का एक पक्ष होने के बजाय उससे बाहर है। देखिए इन लोगों ने समझौता किया, समझ लीजिए ये ढेर सारे लोग हैं, इन लोगों ने समझौता किया, लेकिन ये आपका शासक है, ठीक है, तो ये इस समझौते में शामिल नहीं है। ये भी आपसे प्रश्न पूछा गया है, आप ध्यान रखिएगा कि ये जो शासक जिसे ये सारी शक्तियाँ इन लोगों ने प्रदान की हैं, ये इस समझौते में शामिल नहीं है, ये इसके बाहर है, ठीक है ना। तो इसको जो जिसे संप्रभुता दी गई है उसके ऊपर समझौता लागू नहीं होता है, जो भी समझौता लोगों ने आपस में किया है।
अतः हॉब्स के अनुसार प्राकृतिक समझौता प्राकृतिक अवस्था में रहने वाले लोगों के बीच हुआ था। ठीक, तो ये बात आप समझ गए होंगे कि जो आपका सामाजिक समझौता हुआ था वो जो प्राकृतिक अवस्था में लोग रह रहे थे उन्हीं के बीच हुआ था, न कि लोगों और leviathan के बीच। तो अभी आपको आपने ऊपर देखा था कि लोगों ने कॉमनवेल्थ की स्थापना करने के लिए अपनी सारी शक्ति किसको जो है समर्पित कर दी, leviathan को समर्पित कर दी। तो leviathan क्या था, एक संप्रभु था। तो ये लोग हैं, इन्होंने आपसी समझौता किया और इसने जो है अपनी शक्ति किसे समर्पित कर दी, तो इस अपनी सारी शक्तियाँ leviathan को समर्पित कर दी, ठीक है ना। और ये जो है इस समझौते का पक्ष नहीं है, ये इनके बाहर है, ठीक है। समझौता केवल इन लोगों के बीच में हुआ जो प्राकृतिक अवस्था में लोग रह रहे थे उनके मध्य में। हॉब्स की विचारधारा के अनुसार राज्य की स्थापना का एकमात्र कारण व्यक्ति की सुरक्षा के लिए राज्य का अनिवार्य होना है। तो हॉब्स की विचारधारा क्या कहती है कि राज्य की स्थापना क्यों हुई है, क्योंकि जो है ये व्यक्ति की सुरक्षा के लिए आवश्यक है, ठीक। तो राज्य इसीलिए स्थापित किया गया ताकि व्यक्ति की सुरक्षा को की, किया जा सके, ठीक है। तो व्यक्ति की सुरक्षा के लिए राज्य का अनिवार्य होना है, इसी वजह से जो है राज्य की स्थापना की गई। ये किसका विचार है, तो ये हॉब्स का विचार है, ठीक। तो अभी आपने देखा सुरक्षा के लिए सबने समझौता किया और इसके लिए जो है राज्य की स्थापना की गई। यह वह सिद्धांत है जिसके अनुसार राज्य का जन्म जनता के आपसी समझौते से हुआ, शासकीय समझौते से नहीं। तो यही जो अभी आपने ऊपर देखा कि ये अपने जनता ने ही आपस में समझौता करके जो है राज्य का निर्माण किया है, कोई इसके लिए शासकीय समझौता नहीं हुआ है, ठीक है ना। जो भी आपका शासक चुना गया है उस वो उस समझौते के बाहर है, उस समझौते में वो नहीं आता है। हॉब्स के सामाजिक समझौता सिद्धांत का सार तत्व क्या है? सभी लोगों का संप्रभु के प्रति पूर्ण समर्पण, ठीक है। यानी कि जितने भी आपके प्राकृतिक अवस्था के लोग थे, ठीक, जो प्राकृतिक अवस्था के ढेर सारे लोग थे, वो जो है यहाँ पे जो संप्रभु उन्होंने चुना है उसके प्रति ये पूर्ण रूप से समर्पित रहेंगे। यही जो है इस समझौता सिद्धांत का सार्वतत्व है, जो हॉब्स का समझौता सिद्धांत है, क्योंकि अभी आप आगे भी लाक का समझौता सिद्धांत और रूसो का समझौता सिद्धांत भी पढ़ेंगे, ठीक है। तो ये हॉब्स की बात हो रही है। अब देखते हैं संप्रभुता का स्वरूप क्या दिया है। तो अभी संप्रभुता जो है ये, ये अभी आपने देखा कि सभी लोगों ने क्या किया, सभी लोगों ने अपनी शक्ति जो है एक संप्रभु में जो है क्या कर दी, समाहित कर दी, ठीक है, कि अब ये संप्रभु ही हम लोगों के ऊपर शासन करेगा। तो हॉब्स जो है ये राज्य को असीमित संप्रभुता प्रदान कर देता है। तो ये जो राज्य का निर्माण किया गया जिसे जो है सारी शक्तियाँ दी गई, ये अब इन लोगों के ऊपर असीमित, इसको जो है सारी शक्तियाँ प्रदान कर दी गई और ये जो है समझौते के बाहर भी है, ठीक है ना, समझौता इस पर लागू नहीं होता है। हॉब्स का सिद्धांत निरंकुश राजा का नहीं बल्कि निरंकुश राज्य का है। तो इससे कि निरंकुश राजा की स्थापना नहीं की गई है, इन लोगों ने क्या किया है, एक निरंकुश राज्य की स्थापना की है, जो आपका हॉब्स का विचार है। इसके इस इससे जो आपका सामाजिक समझौता हुआ है, इससे जो है एक निरंकुश राज्य की जो है स्थापना हुई है, ठीक है ना। तो यहाँ पे निरंकुशता आपकी है पूरी।
तो ये आपके सामाजिक समझौता का सिद्धांत था। उम्मीद करता हूँ कि आपको समझ में आया होगा। आगे के वीडियो में हम लोग हॉब्स का जो संप्रभुता का विचार है वो देखेंगे और हॉब्स का व्यक्तिवाद, हॉब्स के विचार में व्यक्तिवाद कहाँ कहाँ पे आता है उसे समझेंगे, ठीक है ना। तो अगर आपको वीडियो अच्छा लगा हो तो आप कमेंट करके ज़रूर बताइएगा कि आपको क्या अच्छा लगा और जो है अपने दोस्तों तक भी इसे शेयर कर दीजिएगा, ठीक। जो भी आपके इस एग्ज़ाम की तैयारी कर रहे हो, चैनल आपने सब्सक्राइब ना किया हो तो सब्सक्राइब जरूर कर लेंगे। वीडियो आप लाइक कर चुके होंगे अगर आप यहाँ तक देख रहे होंगे, ठीक है। तो वीडियो देखने के लिए और कुछ नया सीखने के लिए आपका बहुत बहुत धन्यवाद। Thanks for learning, okay.